झारखंड एकेडमिक काउंसिल जो क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ और एट नाइन टेन और मैट्रिक के लिए जो एग्ज़ाम का पैटर्न डिसाइड किया था, उसमें परिवर्तन के लिए आदेश दे दिया गया है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने उस पूरे पैटर्न को और एग्ज़ाम के टर्म को दोनों को परिवर्तित करने का आदेश दे दिया है। उन्होंने चिट्ठी लिखकर सचिव शिक्षा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग रांची को ये पत्र लिखा, जिसमें क्या-क्या बातें लिखी गई है वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन है कि क्या वो परीक्षा दो टर्म में होगी या परीक्षा एक ही टर्म में होगी, एक टर्म में होगी तो किस प्रकार से होगी, क्या सिलेबस है, ये सारे सवाल, बहुत सारे सवाल उनके मन में हैं। तो शिक्षा मंत्री का चिट्ठी जो भेजा गया है वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ और मैं पढ़ के सुना रहा हूँ क्या-क्या बातें इसमें लिखी गई है। इसमें पहला जो कहना है शिक्षा मंत्री का, वो क्लास eight nine ten matric inter यानी eight nine ten eleven twelve, eight nine eleven matric inter की परीक्षा एक ही टर्म में आयोजित की जाएगी। पहला चीज़ है कि जो भी होगा अब दोनों टर्म में एग्ज़ाम नहीं होगा, चाहे क्लास एट हो, चाहे क्लास नाइन हो, चाहे क्लास इलेवन हो, चाहे मैट्रिक हो, चाहे इंटर की परीक्षा एक ही टर्म में ली जाएगी। दूसरा बोलता है मैट्रिक और इंटर की परीक्षा ओ एम आर सीट और उत्तर पुस्तिका दोनों माध्यम से ली जाएगी। इसका मतलब है मैट्रिक और इंटर की जो परीक्षा होगी वो दोनों माध्यम से होगी, उसको ओ एम आर सीट भी मिलेगा और आंसर सीट भी मिलेगा। इसका मतलब है कि इनको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों पढ़ना है। जो मैट्रिक और इंटर में है उनको ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों पढ़ना है। लेकिन बाकी जो क्लास के लोग बच्चे हैं, जैसे एट के हैं, नाइन के हैं, इलेवन के हैं, तो क्लास एट नाइन इलेवन वाले बच्चे केवल ओ एम आर सीट में परीक्षा देंगे, जैसे पहले होता था। यानी पूरा पैटर्न बदल के पुराने पैटर्न की तरह कर दिया गया है। पहले यही था कि क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ का जो बच्चा था, इलेवंथ के बच्चे, एट के बच्चे और नाइन के बच्चे पहले ऑब्जेक्टिव मोड में एग्ज़ाम देते थे, और जो टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे होते थे, जो मैट्रिक और इंटर के बच्चे होते थे, वो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों मोड में एग्ज़ाम देते थे। और उसी पैटर्न को फिर से फॉलो किया गया है जो आपके सामने है। ये तो शिक्षा मंत्री ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को चिट्ठी लिख दी है। अब देखिए जल्द ही इसका नोटिफिकेशन आएगा कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इस बात पर क्या करता है, कौन से पैटर्न को अप्लाई करता है, वो अपना कुछ सजेशन देता है या इसी बात को मान लेता है। ये आगे अगर पेपर में छपेगा या अपडेट आएगा तो मैं आप तक शेयर करूंगा। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं और इस तरह का अपडेट जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कीजिए ताकि उनको भी उसका बेनिफिट मिल सके। Thank you.